भारतीय जनता पार्टी पर जो जा रहा है वो दलितों, मजलूमों, वंचितों, शोषितों, पिछड़ों के साथ अन्याय का आरोप लगा रहा है। बृजलाल जी हमारे साथ हैं, राज्यसभा के एमपी हैं, दलित समुदाय से आते हैं, इनसे बेहतर कोई नहीं बता पाएगा कितना आप लोगों की पार्टी के द्वारा अत्याचार हो रहा है।
ऐसा है, हमारी पार्टी सबसे ज़्यादा दलितों की हितैषी है और समाजवादी पार्टी को मानता हूं मैं, उससे बड़ा दलित विरोधी कोई पार्टी नहीं है। मैं उसका मैं तथ्यों पर बोलता हूं, तथ्यों पर ही जवाब दूंगा। समाजवादी पार्टी वो है जिसने बाबा साहब का अपमान किया। 5 सितंबर 2016 को गाजियाबाद में जब हज हाउस का इनाग्रेशन हो रहा था तो आजम खान ने बाबा साहब को माफिया कहा था, वो माफिया, और अखिलेश जी ताली बजा रहे थे।
बाबा साहब को, अंबेडकर साहब को माफिया?
बिल्कुल बिल्कुल, ये हजरतगंज में आजम खान साहब के खिलाफ लेकिन वो बात नहीं थी, आजम खान तो बोले, लेकिन akhilesh yadav मुख्यमंत्री थे, वो मुस्कराते हुए तालियां। तो बाबा साहब का अपमान ये कभी दलित बर्दाश्त नहीं करता। दूसरा
वीडियो है आपका आपके पास?
नहीं है, इसके अलावा
नहीं, वीडियो हो तो दीजिए, हमें दिखाइए, हम चलाएंगे चैनल।
मिल जाएगा। इसके अलावा
आपने जारी क्यों नहीं किया अभी तक? इतना आरोप लग रहा है आपके ऊपर।
इतना बोल चुके हैं इस पर, को सबको मालूम है, उसको आपको उसकी जरूरत नहीं है।
नहीं तो वीडियो अगर मिल जाता तो ABP Ganga सबसे पहला वो चैनल होता कि ये जरूर दिखाता, क्योंकि हम सबके बारे में दिखाते हैं।
और आजम खां क्या इसके खिलाफ हजरतगंज थाने में मुकदमा कायम हुआ है। हाँ, इसी केस में इन्होंने कहा ये उंगलियां, ये जो मूर्तियां खड़ी हैं उंगलियां उठाए, ये कहती हैं जिस प्लाट पे हूँ वो भी मेरा है और सामने वाला प्लाट भी मेरा है। ये आजम खान ने कहा था 5 सितंबर 2016 और akhilesh yadav जी मंच पर बैठे बैठे तालियां बजा रहे थे। तो दलित कभी बाबा साहब का अपमान नहीं सह सकता। इसके अलावा तमाम दलित महापुरुषों के नाम पर जिले बने थे, संभल हो, हापुड़ हो, शामली हो, संत कबीर नगर हो, तमाम जग जिलों के नाम अखिलेश जी आए। इनको दलितों से इतनी नफरत कि उनके महापुरुषों के नाम पर जो जिले थे उनका नाम बदल दिया। रातों रात जो प्लेट लगे थे उस पर काली पुतवा दिया। ये लखनऊ में एक है जनेश्वर मिश्रा पार्क, उसका नाम था, पार्क था, बना हुआ था और उसका नाम था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ग्रीन गार्डन, और उसको रातों रात अखिलेश ने नाम बदल करके जनेश्वर मिश्रा पार्क बदल दिया।
अरे तो पंडित जी के लोग भी कुछ रखने देंगे?
नहीं,
पंडित जी लोगों के पास भी कुछ रहेगा देश में?
नहीं नहीं, पंडित जी बड़े नेता थे, लेकिन अखिलेश जी दूसरा पार्क बनाते, मुख्यमंत्री थे, सबने बनाए, वो भी बनाते, लेकिन बाबा साहब से नफरत कि नाम मिटा करके उनके नाम पर जनेश्वर मिश्रा पार्क जी बना दिया। बड़े नेता, हम सम्मान करते हैं जनेश्वर मिश्रा जी का, आप अलग बनाते, लेकिन ये केवल और केवल अपमान करना। यहाँ था काशीराम जी के नाम पर अरबी फारसी विद्यालय बदल दिया।
और सबसे बड़ा इन्होंने जब ये पावर में आए तो इन्होंने दलित जो अधिकारी कर्मचारी थे उनको पदावनत किया। मेरे थानाध्यक्ष, मैं सिद्धार्थ नगर का रहना हूँ, दलित था, थानाध्यक्ष था, वहीं हवलदार बना दिया। जो चीफ इंजीनियर था वहीं एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बना दिया। तो हजारों जो दलितों अधिकारियों कर्मचारियों को इन्होंने जो अपमानित किया वो दलित कभी भूला है।
भाई स्वामी प्रसाद मौर्य गए हैं तो उन्होंने कहा है कि अब समाजवादियों के साथ अंबेडकरवादी भी आ गए हैं और इस बार तो प्रचंड बहुमत।
उनको शर्म आनी चाहिए अंबेडकरवादी अपने को कहने में। जहां जिस पार्टी में अंबेडकर का अपमान हो रहा है और जिस पार्टी ने उनको भू माफिया कर रही है, वहां स्वामी प्रसाद मौर्य अपने को अंबेडकरवादी कहते हैं। जहां अपमान हो रहा है बाबा साहब को वहां जा रहे हैं। जहां दलितों, शोषितों, वंचितों का वो अपमान हुआ है, उनका नुकसान हुआ है, उसको स्वामी प्रसाद मौर्य को दलित ओबीसी उनको सबक सिखा देंगे।
इस बार हार जाएंगे क्या?
पक्का हारेंगे। दूसरा मैं बता दूं, समाजवादी पार्टी का सबसे बड़ा विक्टिम तो मैं खड़ा हूं, जीता जागता। akhilesh yadav जी ने मेरे खिलाफ 18 मई 2013 को मर्डर का मुकदमा कायम किया था।
अरे आप तो डीजीपी रहे, अब कौन सा विक्टिम है आप?
बारह नहीं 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 नहीं, मर्डर का मुकदमा कायम किया।
आप आप डीजीपी रहे उत्तर प्रदेश के, आईपीएस पद पे रह के आप भारतीय जनता पार्टी में आए तो राज्यसभा में पहुंच गए।
किया किया उस समय भी डीजी था।
लोगों के जूते घिस जाते हैं राज्यसभा में पहुंचने पे, तो आप तो भाग्यशाली मुझे लगते हैं।
नहीं, बिल, बिल्कुल भाग्यशाली हूँ, लेकिन akhilesh yadav में सर्विंग डीजी था और मेरे खिलाफ नहीं, मेरे खिलाफ रिटायर्ड डीजी विक्रम सिंह के खिलाफ बयालीस हमारे पुलिस कर्मियों के खिलाफ 18 मई 2013 को मर्डर का मुकदमा कायम किया। इनके पिताश्री जब मुझे ले गए एसएसपी इटावा, और जब मैंने उनके मनमाफिक काम नहीं किया था, शिवपाल ने थाना पर हमला करके शाह आलम खान थानाध्यक्ष को पीट करके मुलजिम छुड़ा लिया था, मैंने एक्शन लिया था, तो मुलायम सिंह जी ने मुझे बर्खास्त करने के प्रयास किया था।
अच्छा चलिए ये बताइए कि दारा सिंह चौहान और स्वामी प्रसाद मौर्य जो गए हैं उनके जाने का फायदा इन लोगों को मिलेगा ना? अब अम्बेडकरवादी, बसपावादी, बहुजनवादी, ये सारे लोग उन्हीं के साथ जाएंगे?
बिल्कुल नहीं जाएंगे। और दारा सिंह चौहान और मौर्य जी, इनकी रेपुटेशन क्या है सब जानते हैं। और आज ये गुमराह करने के जो प्रयास कर रहे हैं, ओबीसी और दलित, पिछड़ों, वंचितों, सभी यही नाम लेते हैं। अभी जो टिकट अभी BJP ने अनाउंस किया है फर्स्ट सेकंड फेज में 60% दलितों और ओबीसी को टिकट दिया है। और पहली बार आप देखेंगे पहली लिस्ट में एक जनरल सीट से बरेली से एक दलित को BJP ने टिकट दिया है।
यानी सबसे हितैषी पार्टी BJP.
BJP है। BJP ने बाबा साहब का सम्मान किया है, उनके नाम पर पंचतीर्थ बनाया है। एससी एसटी एक्ट को जो सुप्रीम कोर्ट ने डाइल्यूट किया उसको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके BJP लाई है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद बृजलाल जी, राज्यसभा सांसद, भारतीय जनता पार्टी के दलित नेता हैं, अब भारतीय जनता पार्टी के पूर्व डीजीपी, आईपीएस अधिकारी रहे हैं, तो आप समझिए अगर इन्होंने अटेस्टेड कर दिया तो फिर आगे क्या कहना है। कैमरामैन पंकज के साथ वीरेश पांडे, भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश का मुख्यालय लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।